जय सियाराम, मैं आचार्य संदीप आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल Bhagwat Ganga पर। सर्वप्रथम तो आप सभी को रक्षाबंधन की ढेर सारी शुभकामनाएं, श्रावणी पर्व की आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। आप सभी लोगों ने श्रावणी अच्छे से मनाई होगी, आशा यही करता हूँ रक्षाबंधन भी अच्छे से मनाया होगा। चलिए आज वीडियो में बात कर लेते हैं। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सूर्यवंश की, सूर्यवंश की ही एक शाखा है जिसको गौड़ वंश कहा जाता है। गौड़ वंश क्षत्रिय जो हैं उनके बारे में बात करेंगे। यदि आप गौड़ वंश के क्षत्रिय हैं तो आप सूर्यवंश की शाखा ही एक ये भी है, ये भी ऐसा जान सकते हैं। गोत्र आपका भारद्वाज होगा, भारद्वाज। प्रवर आपका तीन होगा, भारद्वाज, बार्हस्पत्य और अंगिरस। वेद जो होगा आपका वो यजुर्वेद होगा। शाखा वाजसनेयी शाखा होगी जिसका हम लोगों ने अनुसरण किया है, इस बात का हमें गर्व है। सूत्र जो है वो पारस्कर ग्रह सूत्र होगा। कुलदेवी आपकी महाकाली हैं, इष्ट आपके रुद्र हैं और धर्म आपका जो है वो शाक्त धर्म है, यानी माँ शक्ति को मानने वाले आप लोग होंगे। गौड़ क्षत्रिय जो हैं वो श्री भरत जी महाराज के पुत्र के वंशज माने जाते हैं, गौड़ वंश जो है वो। और वाल्मीकि रामायण में तक्षक को तक्षशिला का जो है राजा बनाया गया है, ऐसा वर्णन भी आया है श्री श्रीमद् वाल्मीकि रामायण में। यानी कि जो तक्षक थे उनको तक्षशिला का राज्य दिया गया और वही आगे चल करके इस गौड़ वंश के स्थापक हुए, ऐसा माना जाता है। जो महाभारत में वर्णन आया है इस वंश का वो जयद्रथ से है। जयद्रथ इसी वंश के राजा थे। उसके बाद थानेश्वर में इस वंश की राजधानी हुई। वहाँ से सिंहादित्य नाम के राजा जो थे वो गौड़ देश गए और वहीं से गौड़ नाम पड़ा। वंश तो पहले से चल रहा था लेकिन गौड़ वंश जो है नाम वहाँ से पड़ा। महाराज गोपीचंद गौड़ इस वंश में प्रसिद्ध पुरुष हुए हैं, मेन प्रधान पुरुष भी मान सकते हैं उनको। राय बहादुर पंडित गौरीचंद जी लिखते हैं, ये एक लेखक हैं, इसके वंशावली के लेखक हैं। इन्होंने लिखा है कि इस समय rajputana में अजमेर गढ़ में ये ज़्यादा पाए जाते हैं विशेषता, और बाकी कई जगह पर थे, पर क्रमशः राठौड़ ने जो है आसपास के इलाकों में इनको, इनकी राजधानियों को जो है ले लिया है। अवध में शिवगढ़ रियासत है, वहाँ भी ये लोग बसते हैं। मारवाड़ में जो मारोठ है, परगना एक है मारोठ नाम का, वो गुड़ारी कही जाती है, वो भी इनसे राठौड़ों ने छीन लिया था। अब इनकी शाखाएं जो हैं वो गौड़ हैं, चमगौड़ हैं, बभनगौड़ हैं, भटगौड़ हैं, अमौठियाँ हैं और गौड़ाहार हैं। ये इनके अब शाखाएं हैं छोटी छोटी। ब्याह संबंध इनका क्षत्रियों में गोत्र इत्यादि देख करके होता है। कहीं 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 पर जो है ये अल्पसंख्यक भी पाए जाते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं प्राप्त होते हैं गौड़ वंश के लोग। तो ये इतना ही इनके बारे में मालूम चलता है। यदि जानकारी आपको पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। विलंब से वीडियो आती है उसके लिए क्षमा करिएगा। शेयर करिए अपने मित्रों में, इसको पहुंचाइए ज़रूर। जय सियाराम।